नमस्कार, आगाश्वानी से प्रस्तुत है समाचार प्रभात भारत में इस वर्ष अप्रेल में सर्वाधिक एक लाग सत्तासी हजार करोड़ बेश से अधिक का वस्तु और सेवाकर संग्रह हुआ प्रधानमंद्री नरेंद्र मोदी ने कहा ये भारती अर्ष एवस्ता के लिए बड़ी उपलब्धी है भाजबा के वरिष नेता और प्रधानमंद्री नरेंद्र मोदी करनाटक में विधानसभाद चुनाव के लिए रोडशो और जनसभाएं करेंगे कॉंग्रिस पार्टी आज अपना घूफना पत्र जारी करेगी भारत आज मौलदीव को तीवर गती का एक गश्टी पोत और एक जल्यान सौपेगा इरान ने भारत के साथ द्विपक्षे आर्थिक और व्यापारिक संबंधों का विस्तार करनी के अपनी प्रतिवधता को दोहराया अंतराश्टे योग दिवस के 50 दिन पहले आज जैपुर में योग महुस्व का आयू जिन किया गया है और लखनों में आईकल क्रिकेट में रोहल चैलेंजर्स बैंगलोर ने लखनों सौपर जैंट्स को 18 दन से हराया समाचार प्रभात के साथ मैं कनेक लाता इस वश अप्रैल में प्राप्त सकल वस्टू और सेवाकर जैस्टी राजस्व एक लाग सतासी हजार करोड़ के साथ अप तक का सरवाथिक संग्रा है कुल राजस्व में से केंद्रे वस्तु और सेवाकर 38,440 करोड रुपे, राज्य वस्तु और सेवाकर SGST 47,412 करोड रुपे और एक्रत वस्तु और सेवाकर IGST 89,158 करोड रुपे है वहीं उपकर 12,000 करोड रुपे से अधिक है वित्त मंत्राले ने कहा कि अप्रेल 2023 का राजस्व संग्रा पिछले वर्ष के समान महिने के तुल्ला में 12 प्रतिशत अधिक है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारती और सेरस्था के लिए बहुत बड़ी खबर है वित्त मंत्री के च्वेट के जवाब में प्रधान मंत्री ने कहा कि करके कम दरों की बावजूद बढ़ता कर संग्रह दर्शाता है कि जीएस्टी ने कर अनुपालन की व्यवस्था को बढ़ावा दिया है करनाटोग में विधानसभा चुनाव से पहले विभिने राजनते जनों के वरिष्ठ नेता, जनसभाएं, रेलियां और रोड़ शो करने में लगे हुए हैं भाजपा के वरिष्ठ नेता और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज राजी में दूसरे चरण के अपने दो दिवस्थे चुनाप्रचार की शुरुवात करेंगे वे कलबुर्गी में आज दो पहर रोड़ शो करने से पहले चित्रदग, होस्पेट और सिंधानूर में जनसभाओं को संबोधित करेंगे इसके अतरिकते वे मुदा अबिदारे, अंकोला और बाली हुंगाला में कल जनसभाएं करेंगे कॉंग्रेस महासाचुवी प्रियंका गांधी आज मांडिया में जनसभा करेंगी और चिंतामणी, होसकोटी और सीवी रमन नगर में रोड़ शो करेंगी वरिस्चिक कॉंग्रेस नेता राहुल गांधी भी दो जनसभाएं को संबोधित करेंगे और चिक मगलोर में रोड़ शो करेंगे हमारे संबादाता ने बताया है कि इसके अतरिक्त पूर प्रिधान मंत्री और जैनतादर सेकुलर के नेता है एचड़े टेवी गौड़ा विभिन जगों पर जनसभाएं और रोड़ शो में भाग लेंगे 2024 के संसदी चुनाव होने में अभी भी कुछ महीने बाकी हैं राजनितिक परियाविक शकों का कहना है कि करनाटक के चुनावी परिणाम राजस्थान च्छतीस गड़ और मध्ध प्रदेश में इस वर्ष के अंत में होने वाले विधान सभाद चुनावों पर असर डालेगा भाजपा मतदाताओं को अपने पक्ष में करने के लिए केंद्रिये और राज्ये की कल्यान कारी योजनाओं से लाप मिलने की आशा कर रही है कौंगरिस ग्रामीन करनाटक में गरीबी और युवा मतदाताओं की बेरोजगारी के मुद्दे उठा रही है इस बीच कौंगरिस नेता डीके शिव कुमार ने कहा कि उनकी पार्टी आज घोशना पत्र जारी करेगी इस घोशना पत्र में कौंगरिस करनाटक के लोगों के लिए पांच वायदों को कार्यानवित करेगी बेंगलूरू से एसन पतनायक के रिपोर्ट के साथ समाचार कक्ष से मनोज निर्वाचन आयोग ने कल मुख्ये चुनाव आयुक्तर राजिव कुमार के नेधरत्वों में करनाटक के वरिष्ट अधिकारियों और निर्वाचन अधिकारों की साथ एक विडियो कांफरेंस की। उन्हों दस मई को होने वाले विधानसभा चुनावों की तयारी और खानुन रविस्था समन्वे की समिक्षा की। मुख्ये चुनाव आयुक्तर ने राज्जी की सीमाओं पर चौकसी बढ़ाने के निर्देश जारी किये। इरान और भारत ने विफक्षे आर्थिक और व्यापारिक सम्बंधों के विस्तार के अपनी प्रतिवध्धता को दोहराया है। इरान के राश्ट्रपते इब्राहिम रवसी ने कल तहरान में भारती राश्ट्रे सुरक्षा सलाकार अजित दोभाल से मुलाखात की। इरान के राश्ट्रपते ने विश्वक की बदलती परिस्तियों और एक ने विश्वववस्था के उभरने पर जोर देते वी कहा कि शंगाई और ब्रिक्स जैसे एक शेत्री और अंतराश्ट संगठन अपनी महात्वपोर्ण शक्ती और संसाधनों से अधिक प्रभावी भ पढ़ सकता है। उन्होंने दुपक्षी सयोग बढ़ा कर नई विश्वववस्था को आकार देने की दोनों देशों की शमता पर भी प्रकास जाला। सीडोभाल ने विश्व में हो रहे बड़े बदलावों और नई वर्ती प्रोध्योगिकों के कारण विभिन देशों की अत्वववस्थाओं के बढ़ते आपसी संबंधों का उलेक किया। भारत का मानना है कि अपने पडोसियों विशेश रूप से इरान के साथ संबंधो को गहरा और विश्वित करना अर्थ व्यस्ता पर सकरात्मत प्रहाद डालने के लिए महत्वपूर्ण है। दुवई से विनोध कुमार की रिपोर्ट के साथ समाचार का क्ष़ से लताविन दुदू। वित्यमंत्री निर्मला सीतारामन आज दक्षण कोरिया में एशियाई विकास बैंक करिदेशक मंडल की चपनवी वार्षिव आमसभा में भाग लेंगी। श्रीमती सीतारामन के साथ एक प्रतेंधी मंडल भी दक्षन कोरिया गया है, जिसमें वित्त मंद्राले के आर्थिक मामलों के विभाग के अधिकारी शामिल हैं. एक रिपोर्ट. बैठक में एशियाई विकास बैंक के सदस्य, पर्यवेक्षक, गैर सरकारी और सिबल सुसाइटी के संगठनों के प्रतिनिधी, वित्य संस्थाओं और बैंकों तथा नीजी क्षेत्रों की कंपनियों के प्रतिनिधी भी भाग लेंगे. अपनी चार दिनों की यात्रा में श् इंदी समाचार कक्ष से अनूजा कुमार. ये समाचार आकाश्वानी से प्रसारिक किये जा रहे हैं. समाचार प्रभात में आपका फिर स्वागत है. रक्षा मंत्री राजनाप सिंग आज एक आपचारिक समारों में मौल्दी तर्टरक शकबल को तेज गती का एक गश्टि पोत और एक जल्यान सौपेंगे. श्री सिंग मौल्दी के राष्ट्रपति इब्राहिम मुहमद सालह से भी भेट करेंगे. एक रिपोर्ट. रक्षा मंत्री श्री राजनाप सिंग की आत्रा दोनों देशों के बीच दोस्ती के मजबूत बंधन के निर्माण में महत्वपूर्ण है. उनका आज राष्ट्रपति इब्राहिम सौलह से मिलने का कारिक्रम है. महत्री पूर्ण देशों और क्षेतर में भागीदारों की क्षमता निर्माण के लिए भारत की प्रतिबदिता के अनुरूफ श्री राजनाप सिंग मौलदीव राष्ट्री रक्षा बलों को एक फास पैट्रोल वेसल और एक लैंडिंग क्राफ्ट उपहार में देंगे. वर देश में चल रहे परियोजनास थलों का भी दोरा करेंगे और प्रवासी भारतियों से बात चीत करेंगे. उन्हों ने कल मौलदीव की अपनी समकक्ष मारियादीदी के साथ बैठक की थी. चाचाओं में भारत और मौलदीव के बीच रक्षा साजेदारी को और बढ़ा और विकासात्मक पहलों का समर्थन करने के लिए भारत की निरंदर प्रतिबद्धता से अवगत कराया. आगाशवाणी समाचार के लिए कलंबो से मैं एहमद मुहीन फारूखी। और कई संस्तानों ने सहयोग किया है। कारिक्रम को संबोधित करते वे राजसान के राज़िपाल कलराज मिश्ण ने कहा कि भारतिय संस्ति का मूल आधार योग है। ब्योरा हमारे संबाधाता से। 21 जुन को आईविजित होने वाले अंतरास्ट्रीय योग दिवस के 50 दिन सेस रहने के उपलक्ष में आईविजित किया गया। अंतराश्ट्री योग दिवस का 100 दिन का काउंट डाउन दिल्ली के ताल कटोरा स्टेडियम में आयोजित हुए काईक्रम से सुरू हुआ था, पचेतर दिन सेश रहने के अवसर पर असम के डिब्रुगड में सामुईक योगा भ्यास का काईक्रम आयोजित हुआ था, जितें हमारे परमादर्निय पढ़ारमजी के निटित्यों में हम बरे निष्टा पुर्भग को मनाते हैं, सिर्फ देश के अंदर नहीं, दुनिया में भी आस यूग को जिस हिसाब से लोगों ने अपनाया है, ये बरेक हमारे लिए उच्चा जनिक बात है, 21 जून को 9 एडिशन आ सरकारी मदद की घोफना की है, भारत में ऑस्टेलिया के उच्चायुक्ते बैरी और फेरल की अध्यक्षता में, श्रिनगर में हुई एक विशेश बैठक में ये घोफना की गई, जड़ों के और लोटो नाम किस परियोजदा का उद्देश्य पारंपरी ज्यान को स्कूली बच्चों के बीच विज्यान संबंधी गतवीदियों को बढ़ावा जाएगा। पूरो मध्य, पूर्वी और दक्षन पूर्वी क्षेत्रों में अगले कुछ दिनों में आंधी तूफान चलने और बिजली चमकने तथा ओला विश्टी का अनुमान है। मौसम विभाग के महाने देशक डॉक्टर मृतुंजर महापाथ ने आकाश्वाणी से विशेश बात्रीत में लोगों से सतर करने को कहा है। दो तरीकों महारत में लगवग सभी जगा में सिर्फ महाराष्ट्रों करनाटक की कोस्टल इरिया को छोड़कर रेन और फॉनरस्टरम हो सकता है। और ज्यादा तक नॉर्ट इस्ट इंडिया में जैसे जामन कर्समेरिं हमाचल प्रदेश उत्राखंट उत्तर प्रदेश और सेंटरल इने में मज्ज़प्रदेश शत्थिसकर और और उडिसा और साउथ परेंशला में अंधर प्रदेश तलेंगाना तामिनाड़ू आईपल क्रिकेट में आज अहमादाबाद में गुजराद टाइटन्स का सामना जली कैपिटल से होगा ये मैच शाम साड़े साथ बज़े से खेला जाएगा कल रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोड ने लखनो सूपर जायंट्स को 18 रन सहरा दिया 127 रन के लक्ष के जवाब में लखनो सूपर जायंट्स की टीम 19 ओवर और 5 गेम में 108 रन पर हिस्से मट गई पहले बल्ले बाजे करते वे बैंगलोड ने निर्धारित 20 ओवर में 9 विकेट खोकर 126 रन बनाए थे ये समाचार हमारे वेबसाइट newsonyaya.gov.il.slash इंदी पर भी उपलब्ध है और अब समाचार पत्रों की सोशों के साथ हैं जागरत शर्मा धनियवाद कनक आज अखबारों ने तलाग को लेकर उच्चतम यायाले के फैसले को प्रमुक्ता से छापा है दैनिक जागरण ने लिखा है रिष्टा ना सुधरे तो खत्म हो सकता है विवाद आपसी सेहमती से तलाग के लिए 6 महीने के इंतजार की हिंदु विवाद कानून की बाध्यता भी नहीं होगी राश्ट्वे सहरा की टिपणी है बात बिगडी तु फटाफट तलाग हिंदुस्तान ने छलांग शीरशक से लिखा है कर संग्रह 1.87 लाख करोड रुपई रहा जी एस्टी से अप्रेल में रिकॉर्ड कमाई अमर उजाला नी श्री कृष्ण जन्म भूमी विवाद पर लिखा है हाई कोट का हस्तक शेप से इनकार सिविल कोट में ही सुनवाई लोग सत्य की पहली खबर है अफजल अंसारी की संसद सदस्यता समाप्त चार साल की सजा मिलने के 56 घंटे बाद गई सांसदी राश्ट्रिय सहारा ने करनाटक विरांसवा चुनाव में भाजपा के घोष्णा पत्रकाव लेख किया है समान नागरिक संहिता एनर सी लागू करेगी भाजपा अमरोजाला ने आतंकियों के 14 मेसेंजर एप पर रोक लगाने को केंजर स्तरकार की बड़ी कार्रवाई बताया है राश्ट्रिय सहारा ने इसे टेरर पर डिजिटल स्ट्राइक कहा है दिल्ली समेत कई राजियों में तेज बारिश, पारा लुड़का, तापमान में 9-10 डिग्री तक की गिरावट जनसत्ता की पहली सुर्खी है नव भारत टाइम्स ने बारिश में भीगी गेहूं की बोरियों की तस्वीर देते हुए लिखा है फसलों पर पानी पंजाब केसरी ने लिखा है ग्यारह राजियों में दो दिन ओले बारिश का अलर्ट हरी भूमी लिखता है भारी बर्फ बारी के कारण बद्रिनाथ के दारनाथ यात्रा रुकी राजिस्थान पत्रिका ने एक सर्वे रिपोर्ट को अपने सुर्खी बनाया है दुनिया भर में पात साल में तकनीक से बदलेगी रोजगार की तस्वीर जुनसत्ता ने भी सी संदर्भ में लिखा है बढ़ेगा तकनीक का बोलबाला घटेंगी नौक्रियां अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर भारत में इस वर्ष अप्रैल में सरवाधिक 187,000 करोड रुपे से अधिक का वस्तु और सेवा कर संग्र हुआ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा ये भारती अर्ष के विस्था के लिए बड़ी उपलब्धी है भारिपा के वरिष नेता और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी करनाटक में विधान सभा चुनाव के लिए रोडशो और जन सभाय करेंगे कॉंगर्स पार्टी आज अपना घूफना पत्र जारी करेगी भारत आज मौलदीव को तेवर गत्य का एक गश्टी पोत और एक जल्यान स्वापेगा इरान ने भारत के साथ दिवग्षे आर्थिक और व्यापारिक संबंधों का विस्तार करनी के अपने प्रतिवधता को दोहराया अंतराश्टी योग दिवस के 50 दिन पहले आज जैपुर में योग महुस्तव का आयो जंक किया गया है इसके साथ ही समाचार प्रभात का ये अंग समाप्त हुआ नमस्कार